Japanese language को इम्पैक्ट से बोलो, इसका क्या मतलब है? और आज का ये वीडियो आपको kaiwa करना सिखाना का, सिखाने का मेरा पर्पज़ है। जो भी Japanese language स्टूडेंट्स होते हैं, ज़्यादातर उनका उनके दिमाग में यही बात चलती है कि हम पढ़ना तो सीख रहे हैं, थोड़ा बहुत कांजी को लिखना भी सीख रहे हैं, लेकिन Japanese language को हम बोलें कैसे? बल्कि मैं कहूँगा कि हंड्रेड परसेंट मतलब सौ में से सौ स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन तो हमेशा रहेगा ही रहेगा। इस चैनल पे मैंने आपको कई बार अलग अलग तरीक़ों से अलग अलग टेक्निक से, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से ये बताया कि Japanese language को आप कैसे बोल सकते हैं, फास्ट सीख सकते हैं। NihongoMax डॉट कॉम के बारे में भी मैंने आपको बताया। लेकिन आज का जो ये वीडियो है जापानीज़ को इम्पैक्ट से बोलो, इसका क्या मतलब है और इससे मैं क्या कहना चाहता हूँ। जब भी मैं क्लास में पढ़ा रहा होता हूँ, चाहे वो एडवांस लेवल हो, एन वन हो, एन टू हो, उनको भी मैं सेम बात बताता हूँ कि अगर आपने एक एक्सप्रेशन सीखा है और उस एक्सप्रेशन को एक मैकेनिकल वे में बोलने की कोशिश कर रहे हैं, पहली बात तो बोलने की कोशिश कर रहे हैं, यही अच्छी बात है, पहला पॉइंट तो यही आपका क्लियर हो गया। लेकिन इससे भी आगे की बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उसको फील करके बोलिए। जैसे कि मान लीजिए मुझे भूख लगी है तो ओनाका पेको पेको दिस, तो आप फील करिए सच में ओनाका पेको पेको दिस, इस तरह से। आ, मतलब हिंदी या इंग्लिश में तो हम ऐसा नहीं बोलते, लेकिन Japanese language क्योंकि आप सीख रहे हैं तो सीखना और kaiwa इसको फास्ट बनाने के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि आ, कोई अगर लंबा सेंटेंस हम देखें, आ, जैसे कोनो शिगोतो वा अतामा गा इताकु नारू होदो मुजुकाशी देसु, तो उसको फील करिए। इसका मतलब है कि यह काम जो है ये इतना ज़्यादा मुश्किल है कि करते करते सिर दर्द हो जाए, ठीक है। तो अपने आप फील करिए कि कोई ऐसा काम जो आपने करा हो जो कि काफ़ी मुश्किल लगा आपको, उसके बारे में सोचते सोचते Japanese language को बोलिए। देखिए सुनने में थोड़ा सा आपको मैकेनिकल और थोड़ा सा मतलब अटपटा वे लग रहा होगा, लेकिन एक बार किसी चीज़ की प्रैक्टिस हो जाए, जैसे कि अगर आपने एक पेज आज क्लासरूम में पढ़ा है, उसके अंदर पांच नए सेंटेंसेस आपने पढ़े हैं, तो उन पांच सेंटेंसेस को अपने आप फील करके अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बोलने की कोशिश करिए। और इसी का मतलब है जापानीज़ को इम्पैक्ट से बोलो। देखो जिन्होंने kaiwa सीखी है उन्होंने ऐसे ही सीखी है। अगर आपको पहले ही दिन किसी जापानीज़ के साथ चौबीस घंटे बोलने का मौका मिल गया या कोई जॉब मिल गई इंटरप्रिटेशन की तो बात अलग है, लेकिन जिन्होंने उस लेवल तक पहुंचना है तो पहुंचने के लिए आपको ये एक्टिविटी करनी बहुत ज़रूरी है। मैं इनफैक्ट हर क्लास में इस मैसेज को एक बार, एक ना एक बार बच्चों को कन्वे करता ही हूँ। तो आ, मैंने सोचा क्यों ना इस वीडियो में आप सबको बताया जाए जो भी Japanese language को सीखना चाहते हैं। I hope आपको यह ट्रिक समझ आई होगी और आप आज से ही इसको अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। Thank you so much.